जय श्री राम, जय परशुराम, वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय बिहार। कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले आप लोगों के लिए मेरा एक मैसेज है, अगर आप एक ट्रू इंडियन हैं और अगर आप जस्टिस पे भरोसा करते हो और अगर आप हमारे देश के संविधान पे, हमारे देश के गौरवशाली अखंड संप्रभुता पे विश्वास है, तो ये जो मैं आपके सामने रखने वाला हूं आप लोगों के लिए डेडिकेटेड है। तो सबसे पहले तो हमें अपने आप को सशक्त करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें अपने आप को मजबूत बनाना पड़ेगा, हमें अपने राष्ट्र हित को लेकर के चलना पड़ेगा। वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामला मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी फुल्लकुसुमित ध्रुमदल सोविनी सुवासिनी सुमधुर भासिनी सुखदां वरदां मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम। आज आप ये सोच रहे हो कि आपके सामने इस राष्ट्रगीत को मैंने प्रस्तुत क्यों किया है। मैंने इसलिए प्रस्तुत किया है कि आप लोगों को मालूम चल जाए, आप लोग अगर सोए हो तो आप लोग जाग जाओ। सबसे पहले सबसे पहले आप अपने आप को जगाओ। अगर आप सोए हो तो आप अपने आप को जगाओ, क्योंकि अब वो समय आ गया है। आज मैं आपसे जो शेयर करने वाला हूं, जो बहुत सारे यूट्यूबर्स ने आप लोगों से शायद कहा भी होगा और बहुत सारे यूट्यूबर्स के आप लोग यूट्यूब वीडियो देखे होंगे कि एक Steve Huff, जी हाँ मैं Steve Huff की बात कर रहा हूं, जो एक paranormal एक्टिविस्ट हैं, ठीक है, पिछले 10 साल से वो इस चीज पे रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं उनके रिसर्च को ये नहीं कह सकता कि ही is totally wrong. आपको मैं बता दूं कि sushantsinghrajput एक ओलंपियाड का विनर था। वो एक ऐसा इंसान था जो हर समय रिसर्च के बारे में सोचता था। वो ऐसा इंसान था जो नासा के बारे में सोचता था। वो ऐसा इंसान था जिसने चांद पे प्रॉपर्टी एक्वायर किया था। तो मैं उस इंसान की बात कर रहा हूं और उसकी जो सोच है ना, they brought nails, they brought nails means, suppose I am giving you example, आप कोई परफॉर्मेंस दे रहे हो तो आपके कुछ दोस्त लोग हैं तो वो आपसे कहते हैं bro you nailed it, bro you nailed it, you know what, मतलब क्या, बिग आर्ग्यूमेंट्स विद मेन, मतलब एक बड़ा झड़प। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट है, they brought nails. They brought nails का मतलब होता है ये, ये एक वर्बल तात्पर्य होता है, हिंदी में समझ लो, तात्पर्य होता है कि उन्होंने sushantsinghrajput को हमेशा के लिए सेटल डाउन कर दिया।
अगर आपको इस चीज पे विश्वास ना हो तो आप गूगल करो, विकिपीडिया खोलो, NAILS का तात्पर्य होता क्या है। Something that hastens the demise और फेलियर ऑफ अ पर्सन, इसका यह मतलब होता है, ना कि यह मतलब कि वो किल लेके आए थे और किल लेकर मारे उसको। जिसका जो मतलब होता है ना, आप सभी यूट्यूबर से मेरा आग्रह है कि अगर आप लोगों को मतलब नहीं मालूम हो तो बेमतलब का वीडियो ना बनाया करें और लोगों को कुछ से कुछ लोगों को मत बताया करो, ठीक है। मैं आप लोगों के बहुत सारे वीडियोस देखता हूं जिसमें आप लोग बोलते हो कि ये होता है, वो, वो होता है, ये होता है। मैं मान लेता हूं कि आप लोगों की सारी बातों को कि आज एम्बुलेंस में ये हुआ, आज मैं मान लेता हूं कि कूपर हॉस्पिटल में ये हुआ, आज मैं मान लेता हूं कि ये लोग हैं, वो लोग हैं, ये लोग हैं। आप लोग एक ही चीज को रिपीट करके, रिपीट करके, रिपीट करके लोगों को बस दर्द दे रहे हो और कुछ नहीं कर रहे हो। तो फैक्ट पे आओ आप लोग और फैक्ट लोगों को बताओ, डू नॉट डिस्ट्रैक्ट देम, ठीक है। And being Bihari I am telling you, being Indian I am telling you, क्योंकि जितना दर्द हमारे अंदर है ना उतना शायद बहुत किसी के अंदर हो ना हो, लेकिन हम जानते हैं कि दर्द क्या होता है, क्योंकि हमारे देश, हमारे बिहार से वो लड़का था, मेरे घर के बगल का वो लड़का था, sushantsinghrajput, like my elder brother. Are you getting the point? I am telling you the fact. तो आप जितने भी यूट्यूबर्स हैं ना, जो मन में आए सो बोल रहे हो ना, बोलना बंद कर दो। चलो अब मैं बात कर लेता हूं भट्स। हम्म, मैंने इंटरव्यूज देखे हैं तुम्हारे, जब रिया चक्रवर्ती को ट्रोल कर रहे थे लोग, बहुत पहले की बात है ये, जब वो तुम्हारे साथ सब कुछ कर रही थी, ठीक है, जब लोग उसको ट्रोल किए तो वो तुम्हारे पास आती है और तुम क्या बोलते हो, हम्म, तू कौन है क्या, तेरा नाम है क्या, सीता भी यहां बदनाम हुई। तू सीता से कंपेयर करता है बे रिया चक्रवर्ती को। अब सुन बे, तेरे लिए मेरा एक मैसेज है। तू कौन है, तेरे में बात है क्या, तू कौन है, तेरे में बात है क्या, आज सामने बैठ, मैं बताता हूं तेरी औकात है क्या, समझा बे। यह है बिहार, हम है बिहारी, हम है इंडियन, वी आर इंडियन, और ऐसे होते हैं इंडियंस। और इंडियंस की औकात पर जब बात आती है ना, फाड़ के रख देते हैं, फाड़ के। कोई जस्टिस दिलाए ना दिलाए, हम पब्लिक जस्टिस लेकर रहेंगे, इस बात को याद रखना, इस बात को याद रखना, मैं बता दे रहा हूं, इस बात को याद रखना। इतना पीछे जल्दी हटने वाले में से हम नहीं है इस बार। तू कर जितना ऐसा करना है, लेकिन एक हाथ तैयार हो जा अपने लॉर्ड्स को लेकर के, क्योंकि बहुत जल्द सुब्रमण्यम स्वामी का ना तेरे पास नोटिस पहुंचने वाला है, ठीक है। तेरी सच्चाई क्या है पता है बे? तेरी कितनी बीवियां हैं? एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पांच, कंफ्यूज हो जाता है इंसान। तेरी कौन सी बेटी किस बीवी की है पता नहीं चलता है बे। बीवी आती है घर में, स्टूडियो जाता है, वहां पे करता है तू कुछ और। हम्म, तेरी पूजा भट्ट, तेरी आलिया भट्ट। अरे आलिया भट्ट की मैं बात करता हूँ, तेरे राजदान की बेटी है ना, जो राजदान वो है ना जिसको ना इंडियन सिटीजनशिप भी नहीं है जिसके पास, और तेरी बेटी वो आलिया भट्ट, उसको इंडियन सिटीजनशिप है बे। तू उसको नेपोटिज्म में लेके आता है, तू उसको मूवीज में ले आता है, तू बॉलीवुड की मूवीज में लेके आता है, तेरी बेटी के पास इंडियन सिटीजनशिप भी नहीं है। और तू मेंटर बनता है ना बहुत बड़ा, तू बहुत बड़ा मेंटर बनता है ना, तू जा करके अब मेंटर गिरी कर अपनी बेटी का। जब हम तुम्हारी बेटी का बाइकआउट कर रहे हैं, जब हम तुम्हारा बाइकआउट कर रहे हैं, और जब तुम्हारे बेटी के हर एक मूवी का बाइकआउट कर रहे हैं, जब वो आज के डेट में रणबीर कपूर के पास गई है, जाके मेंटर गिरी करना, रणबीर कपूर के पास क्यों भेज दिया? तू बहुत बड़ा मेंटर है ना। हाँ, बेटियों को क्या बोलता है बे, क्या बोलता है बेटियों को? जब तेरी बेटी लोग बॉयफ्रेंड से गिफ्ट लेके आती है तो तू अपनी बेटियों को क्या बोलता है? तेरे बॉयफ्रेंड ने गिफ्ट दिया है, एक गिफ्ट दिया है, मैं तुम्हें चार गिफ्ट दूंगा। बे क्या मतलब इसका? हम्म, तुम ना सो कॉल्ड अपनी जो रिया चक्रवर्ती है ना उसको जाके बोलना ये बातें, ठीक है? अरे तुम्हें बेटी, तुम्हें लड़की, और तू चाइल्ड बोलता है ना रिया चक्रवर्ती को, तू चाइल्ड बोलता है रिया चक्रवर्ती को, तेरा चाइल्ड है, तेरी, तेरी चाइल्ड है वो, तो तू अपने चाइल्ड के साथ भी वही करता है ना। और तुमने देश के सारे बच्चियों को वही समझ लिया है, और सारे सोसाइटी को तो यही मैसेज दे रहा है। तुम्हें हम ये नहीं बोलेंगे अब जीना सीख ले, अब तो तेरी उम्र खत्म हो गई है, लेकिन तू ना अपने आने वाले पीढ़ी, तेरे जो पीढ़ी है ना और उनके जो आने वाले पीढ़ी है ना, उनके लिए तू क्या करके गया पता है? गड्ढा खोद के गया, सुन ले। और बर्बाद हम करेंगे, हम बर्बाद करेंगे। और हाँ भाई <laughs> सबके भाईजान क्या करता है? मुल्तानी मिट्टी और ला के दूं तेरे को, लगाएगा अपने बॉडी में, यहां वहां ऐसे छिड़केगा वैसे छिड़केगा, और क्या बोल रहा है? देश के फार्मर्स को रिस्पेक्ट दे रहा है तू। हम्म, तू देगा रिस्पेक्ट? जो हिरन को मारता है तू देगा रिस्पेक्ट? जो रात में रोड पे सोए हुए लोगों के ऊपर गाड़ी चला के चल जाता है वो देगा रिस्पेक्ट? या फिर तेरा कोई पॉलिटिक्स में आने का प्लानिंग है बे? शिवसेना से टिकट मिलने वाला है और वहां पर जाकर के तू क्या करेगा? पार्लियामेंट में हुड़ हुड़ दबंग दबंग हुड़ हुड़ दबंग दबंग करेगा बे। तेरे को ये करना है, क्योंकि तेरा वैसे भी अब तू बुढ़ापा आ गया, तेरा फिल्मों में तो हीरो वाला रोल मिलेगा नहीं, अगर मिलेगा भी तो तेरे फिल्म को तो ऐसे भी लोग नहीं देखेंगे। तब तेरे पास ऑप्शन बच क्या गया है, अब तू यही करेगा। हम्म, क्योंकि फंड तो भेजना है तुम्हें दुबई, अब फंड तू कैसे भेजेगा? तेरी मूवी नहीं चलेगी तो तुम्हें तो पॉलिटिक्स में आना पड़ेगा। अब तू पार्लियामेंट में हुड़ हुड़ दबंग दबंग करेगा। अपने दबंगिरी को ना अपने पास सब रख ले समेट के, क्योंकि अब तुम्हारी नहीं चलने वाली है। तेरे गैलेक्सी अपार्टमेंट में पोछा लगाने वाले, बर्तन धोने वाले, गैस के सिलेंडर धोने वाले ना अब कम पड़ जाएंगे तुम्हारे लिए।
और जो भी इतना ऐसे करते थे ना, मैं सारे एक्टर से बोल रहा हूं, सारे एक्टर्स से बोल रहा हूं कि आवाज बुलंद कर लो। और जितने भी बिहार यूपी वाले और भारत के जिस कोने के भी लोग हैं, उन लोगों से मेरा ये मेरा एक ये मैसेज है कि आप लोग सारे इस चीज को, इन सारे लोगों को बाइकआउट करो, नहीं तो आज बिहार से गया है, कल यूपी से जाएगा, परसों तेलंगाना से जाएगा, उसके बाद वेस्ट बंगाल से जाएगा, ना जाने राजस्थान से जाएगा, ना जाने कहां कहां से, एमपी महाराष्ट्र कहां कहां से जाएगा। तो आप लोग इन सारे लोगों को बाइकआउट करो, जस्ट गो अगेंस्ट देम। और यह आगाज है, सुन ले, और यह आगाज है, क्योंकि कल तक रिक्वेस्ट था, अब यह आगाज है। और सारे यूट्यूबर्स को भी मेरा एक मैसेज है कि फालतू के मैसेजेस ना मत फैलाया करो। अगर किसी चीज के बारे में मालूम ना हो, एक दो अक्षर का ज्ञान लेकर के ना दे ब्राउट NAILS के बारे में कुछ से कुछ ना बोला करो। अगर विश्वास है paranormal एक्टिविटीज पे तो करो, नहीं करना है मत करो, लेकिन अगर आप करते हो तो उस चीज के बारे में कुछ से कुछ ना बोलो। Everything exist in this world, क्योंकि इंसान इंसान को जब यहां पे मार सकता है तो सब कुछ पॉसिबल है यहां पे। तो जितने भी यूट्यूबर्स हैं, पहले हर चीज के बारे में नॉलेज गेन करो, हर चीज के बारे में बोलो, हर चीज के बारे में जानो, उसके बाद किसी चीज को, किसी भी मैसेज को स्प्रेड करो लोगों के पास, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो दिग्भ्रमित होते हैं तुम लोगों जैसे यूट्यूबर्स के कारण। और स्प्रेड करो वीडियोस को, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर करना। मैं बताने वाला हूं इस बार कि क्या होती है नेपोटिज्म, क्या होती है बॉलीवुड में दादागिरी, क्या होती है बॉलीवुड में गैंगिज्म। जय श्री राम, जय परशुराम, वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय बिहार।